हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर करने वाला हूँ। देखिए, बहुत सारी चीज़ें हमारे साथ इसलिए होती हैं क्योंकि हम उस दिशा में सोच रहे होते हैं। अब हम लोग यहाँ पर वीडियो बनाते हैं, बहुत सारी चीज़ें बताते हैं। इन वीडियोज़ के थ्रू हमें आप में से बहुत सारे बड़ों की ब्लेसिंग्स भी मिलती हैं, बहुत सारे एप्रिसिएशन भी मिलते हैं, लेकिन इसके साथ साथ अपने को कुछ नेगेटिव चीज़ें भी देखनी पड़ती हैं, जिसमें लोग जो चाहे वो बोल देते हैं सोशल मीडिया समझ के। लेकिन जानकारी की इंपॉर्टेंस क्या है ये वो व्यक्ति समझ सकता है जिसके साथ कुछ भला हो जाता है, जिसको इससे कभी कोई रिलीफ मिल जाता है। अब आज के समय पे मेंटेलिटी कैसी है कि मेंटेनेंस तो देना ही पड़ेगा, 498 है लड़के को झेलना ही पड़ेगा, आखिरी में सेटलमेंट के नाम पर एक मोटी अमाउंट देनी ही पड़ेगी। एक्चुअली ये एक ट्रेंड सा बन चुका है और सिर्फ विपक्षियों के मन में ही नहीं, जो पति पक्ष है उसने भी अपना माइंडसेट ऐसा बना रखा है कि हमको तो देना ही पड़ेगा। और मैं आपको बता दूं, जो भी चीज़ें आपके साथ घटित होती हैं वो अधिकतर वही होती हैं जैसा कि आप सोचते हैं। तो सबसे पहले तो आपको इस माइंडसेट को परिवर्तित करना है। ठीक है, आज के समय मैंने भी बहुत सारे वीडियो बनाए कि भाई अगर मेंटेनेंस का केस होता है बचना बहुत मुश्किल है, आपको मेंटेनेंस लग ही जाता है, कोर्ट आज के समय कुछ ना कुछ ग्रांट कर ही देता है। 498 में भी आपको पता है क्या दशा है, यानी स्थिति बुरी है, ये आपको भी पता है, ये मुझे भी पता है, लेकिन इसका ये कतई मतलब नहीं है कि हम पहले से खुद को हारा हुआ मान के बैठ जाएं। स्थिति जैसी भी है उस प्रत्येक परिस्थिति का सामना हमको करना है और उस परिस्थिति में रहते हुए ही इससे बाहर आना है। अब परिस्थिति गलत है, परिस्थिति गलत है, हर बार अगर हम यही बोलते रहेंगे और हर एक जायज नाजायज मांग को मानते चले जाएंगे और उसके बाद भी परेशान होते रहेंगे, उसके बाद भी रिलीफ नहीं मिलता। ऐसा नहीं है कि नाजायज मांग मान ली आपने तो रिलीफ मिल गया। कितने ही ऐसे केसेज हैं जहां पैसा भी दे देते हैं और सामने वाला म्यूचुअल डाइवोर्स में अपेयर नहीं होता है, उसके बाद केस डाल देता है। ऐसे एक हजारों केसेज ऐसे हैं। आप समझिए कि इससे ये चीज़ें और ख़राब होती हैं, यानी जिसको ये सब चीज़ें करके मिल रहा है और ज़्यादा मिल रहा है और ज़्यादा मिल रहा है, तो आप सोचो ना कि कितना गलत मैसेज सोसाइटी में जाता है। वो जिसको मिल रहा है वो पता नहीं कितने लोगों को बताएंगे कि देखो हमने तो ऐसा किया था, रुला रुला के पैसा लिया। चार लोग और इंस्पायर होंगे उनसे कि ठीक है अपने को भी ऐसा करना है। तो क्या आप ये चाहते हैं, ये मैसेज देना चाहते हैं? अब आपके साथ ठीक है केसेज हो गए, आज ना तो कल ख़त्म भी होंगे, लेकिन कम से कम आपको ये भी होना चाहिए कि हमारे केस तो ख़त्म हो ही हो, लेकिन जो हमारी सोसाइटी है उसमें भी थोड़ी सी तब्दीली हो, ताकि आपके जैसे और कोई फ्यूचर में ना फंसे। कल को आपके जो बच्चे हैं वो भी तो इसी सोसाइटी में बड़े होंगे, फिर उनके ऊपर भी झूठे मुकदमे, फिर उनके साथ भी फॉल्स 376 के केस, तो फिर आप क्या करेंगे? तो यदि जड़ से इन चीज़ों को ख़त्म करना है तो हमको ब्रॉड लेवल पे सोचना पड़ेगा। फॉल्स केसेज किसी भी व्यवस्था के लिए अच्छे नहीं कहे जा सकते। और बहुत सारे लोग मैंने ऐसा देखा कि मैं फॉल्स केस पे वीडियो बनाता हूँ तो सपोर्ट करने लगते हैं विपक्षियों को। क्यों भाई? अगर फॉल्स चीज़ को गलत बताया जा रहा है तो इसमें क्या गलत है? तो मेरा कहना है कि हमें जेंडर की बात नहीं सोचनी चाहिए, हमें सिर्फ ये सोचना चाहिए जो गलत है वो गलत है, जो सही है वो सही है। हमें जो भी फैसला लेना है वो ये सोचते हुए लेना है कि गलत क्या है, सही क्या है, और गलत को कभी भी सपोर्ट नहीं करना, चाहे गलत का जेंडर कुछ भी हो।
इसलिए ये जो प्रथाएं बन चुकी है, मान्यताएं बन चुकी है, इनको खत्म करना है। अब प्रथाएं मान्यताएं एक दिन में खत्म नहीं होती, इसमें समय लगता है। आप देखिए कि पुराने समय से कितनी सारी बुरी प्रथाएं चली आ रही थी, आप इतिहास उठा के देखें, और वो जो सारी प्रथाएं हैं वो एक ना एक दिन खत्म हुई कि नहीं हुई? धीरे धीरे हुई, टाइम लगा, सालों लगे, लेकिन वो प्रथाएं खत्म हुई। वैसे ही आज के समय पे ये भी एक बुराई बन चुकी है। दहेज एक बहुत बड़ी बुराई है, और फिर दहेज के नाम पे झूठे केस करना ये उससे भी बड़ी बुराई है। तो यानी कि दहेज की जो बुराई है उसके खिलाफ काफी आंदोलन चले, सरकार ने भी बहुत कुछ चलाया, दहेज मांगना अपराध बनाया, कहीं ना कहीं अंकुश लगा। आज कितने क्षेत्र ऐसे हैं जिनमें दहेज चलता है? बहुत कम, कुछ ही एरियाज ऐसे हैं जहां पे आज भी दहेज की प्रथा है। वरना आज का पढ़ा लिखा व्यक्ति साफ साफ ये कहता है मुझे ना कुछ चाहिए ना मैं लूंगा, अपनी मेहनत से कमाऊंगा, अपनी मेहनत से खिलाऊंगा। कुछ जगहें आज भी ऐसी हैं जहां पर दहेज की प्रथाएं हैं जो कि पूरे तरह से गलत है, वहां भी समाप्त होनी चाहिए। लेकिन यह प्रथा पूरे देश में चल पड़ी कि दहेज के नाम पे झूठे मुकदमे दर्ज करने, कोई सा राज्य इससे वंचित नहीं, कोई सा शहर, कोई सा गांव, कोई सा डिस्ट्रिक्ट, जहां भी आप देख लो झूठे मुकदमों की भरमार है। तो यह भी एक नई बुराई पनप गई। तो कुल मिलाकर के समाज में समय समय पर तरह तरह की बुराइयां पनपती रहती हैं, और जो वो बुराइयां होती हैं जब हम उनके खिलाफ जाना शुरू करते हैं तो धीरे धीरे वो बुराइयां खत्म भी होती हैं। लेकिन बात यह है कि मेंटेलिटी परिवर्तित करनी पड़ेगी, हर एक व्यक्ति को सोचना पड़ेगा ठीक है एक साल और लड़ लूंगा, लेकिन कोई गलत मैसेज मेरी वजह से सोसाइटी में नहीं जाएगा, तो तब्दीली आएगी। अगर सिर्फ हम अपना अपना सोचेंगे कि मैं किसी तरह से बाहर हो जाऊं, मेरी पॉकेट में पैसा है तो मैं दे दूं किसी तरह से, मेरी जान छूट रही, बात खत्म, ऐसा नहीं करना चाहिए। बहुत सारे लोग रहे ऐसे जो मैंने देखा जिन्होंने अपनी जेब से पैंतीस पैंतीस लाख पे, एक मामला तो मेरे पास आया था उसमें डेढ़ करोड़ रुपया लड़की को देकर के उसे सेटल किया गया था। तो फिर अगर आप ऐसा करोगे तो जाहिर सी बात है ना, फिर बाकी लोगों को इससे शय मिलेगी और बाकी लोग भी एक्सपेक्ट करेंगे कि उन्हें भी इतना मिलेगा, और हर एक लड़के की पॉकेट में उतना पैसा नहीं पड़ा है, और काय को देना अपनी कमाई का पैसा, ऐसा कौन देना चाहेगा? कोई भी नहीं देना चाहेगा, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो। तो फिर कुल मिला के ये चीज़ें तभी खत्म हो सकती हैं जब आप अपने मन में विचार बना के बैठ लें कि नहीं, हमें इस प्रकार से नहीं देना। ठीक है, थोड़ा बहुत प्रैक्टिकल भी रहना है, यदि पैसा ऐसा है जो कि बहुत रीजनेबल है, जिसमें आपको लगता है कि ठीक है इतना उनका भी खर्चा आया होगा, थोड़ा बहुत ऊपर चलो मेंटेनेंस का भी ले लो, कोई बात नहीं, उतने में कर लो, कोई दिक्कत नहीं। ऐसा नहीं होना कि बिल्कुल आप हट्टी बन गए, ऐसा नहीं करना। ऐसा करके आप केवल अपनी लाइफ खराब करेंगे। तो कुल मिला के बैलेंस वे में अगर आपको लगता है कि ठीक है आपने फिगर सेट करी कि इतनी फिगर तक तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं खत्म करूंगा मामला, नहीं बढ़ाऊंगा, लेकिन अगर इससे ऊपर मांगते हैं तो फिर पक्का है मैंने केस लड़ने, चाहे जैसे भी जो भी उसका अंजाम हो, मुझे पैसा नहीं देना। तो आप देखेंगे कि कुछ समय के बाद वो डिमांड भी ऑटोमेटिक कम हो जाती है और वो ऑटोमेटिक ही रीजनेबल पे आ जाएंगे। बट आप लोग जल्दबाजी करते हैं, मेरी उम्र निकल रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, घर वाले जो है मानते नहीं है, उन्हें दूसरी शादी करानी है। तो ये सब कुछ हम पर्सनली अपने बारे में सोचते हैं और हमें बाकी की सोसाइटी से मतलब नहीं होता। तो ठीक है, पर्सनली अपने बारे में सोचना चाहिए, लेकिन थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा दस परसेंट सोसाइटी के बारे में, देश के बारे में भी सोचना चाहिए कि हमारा कोई कृत्य, कोई गलत मैसेज तो समाज में नहीं पहुंचा रहा है। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.